दोस्तो मैं हूँ आपका दोस संदीब शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल फाइनेस गीक जैसे कि आप थमनेल में देखी पा रहे हैं कि कैश पोनश अगले ही साल शुरू हो जाएगा तो क्या कोई ऐसा प्लान हो सकता है तो दोस्तो बिलकुल हो सकता है ऐसा प्लान उस प्लान का नाम है HDFC Live का संचे पार अडवांटेज दोस्तो अगर तो आप मेरे चैनल पर पहली बार रहे हैं और आप धीरे दीरे आपनी फाइनेस नॉलेज भी बढ़ाना चाहते हैं तो किरपर करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए तो चलिए आज का टॉपिक विस्क्राइब कर लेते हैं जो कि है HDFC Live का संचे पार अडवांटेज प्लान तो ये एक non-linked but participatory plan है non-linked का मतलब market से इसका कोई लेना देना नहीं है मगर participatory का दोस्तों मतलब होता है कि इसमें company अगर कोई profit कमाती है तो वो उसका एक part आपको भी देगी तो अगर company जितना भी profit कमाएगी उसी साबसे वो declare करेगी कि आपको कितना profit देना चाती है तो उस plan को कहते है participatory plan तो ये एक non-linked participatory life insurance plan है friends life cover की बात करें friends तो इसमें 100 years तक आपका life cover चलता रहेगा जाने कि आप win-win situation में ही हमेशा रहेंगे 100 years एक बहुत लंबा period होता है आज की आज के जमाने में देखा जाए अब जो इसमें दोस्तों आप अपने benefits लेना चाते हैं जो भी आपके payouts होंगे उसमें आपको एक तरह से flexibility मिलेगी जिस तरह से भी आप choose करना चाते है immediate choose करना चाते है तो आप immediate choose कर सकते है deferral आप देना चाते है तो deferral भी कर सकते है वो हम आगे discuss करेंगे चो दोस्तो plan option discuss कर लेते हैं पहला जो plan option आपको मिलेगा वो है immediate income जानि अगर आप immediately income लेना चाते हैं कि मुझे अगले साल से ही income चाहिए तो आप ले सकते हैं अगर आप deferral income लेना चाते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगी deferral का दोस्तों मतलब होता है कि maturity पर amount मिलेगा जानि अगर आप 100 साल तक जिन्दा रहेगे तो आपको वो amount भी मिलेगा एक maturity amount मिलेगा second अगर deferral income की बात करें तो उसमें आपको मिलेगा एक guaranteed income plus cash bonus जानि आप देखने की बात दोस्तों यह है कि immediate में आपको क्या मिलेगा सिर्फ cash bonus मिलेगा मगर जो deferral है deferral में आपको cash bonus मिलेगा और गरंटीड income भी मिलेगी guaranteed का मतलब दोस्तों guaranteed होता है कि आपको from day one पता होगा जब आप policy purchase करेंगे कि आपको कि इतनी guaranteed income मिलेगी यह किसमें आपको मिलेगा दोस्तों सिर्फ deferred income वाले option में चोड़ दोस्तों discuss कर लेते हैं कि entry age क्या होगी entry age जो होगी दोस्तों इसमें 30 days से लेके 65 years immediate में देखें अगर deferred की बात करें तो अगर आप PPT लेते हैं 8 years की कि आप 8 साल तक पैसा देंगे तो 55 years की आपकी age होनी चाहिए maximum जिसमें आप कर सकते हैं मगर अगर आप देखें तो 60 years तक आप चूज कर सकते हैं अगर आप PPT 10 years या 12 years की चूज करते हैं उसके maximum तक देखें दोस्तों की age at maturity कितनी maximum ले सकते हैं वो 100 years रहेगी जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ PPT देखें अगर premium paying term क्या रहेगी दोस्तो immediate income में लेना चाहते हैं तो 6 साल, 8 साल, 10 साल, 12 साल कुछ भी आप ले सकते हैं उसके बाद अगर deferred income की देखें तो उसमें 8 साल, 10 साल, 12 साल तीनी option है policy term की बात करें तो 100 age आपको maximum मिल जाएगी minus age at entry age for example अगर आपकी age 30 years है तो आपको maximum 70 years का ही term मिलेगा तो दोस्तो minimum summer short की बात कर लेते हैं minimum summer short किता मिलेगा minimum summer short रहेगा 3 लाग का maximum में कोई capping नहीं है no limit रहेगी वो depend करता है कि underwriter क्या सोचता है जब आप plan लेते हैं वो depend करता है आपकी income पे third point आता है minimum premium दोस्तो इसमें आपने किता देना है वो 25,000 इसमें minimum रहेगा इससे कम आप नहीं दे सकते चलिए दोस्तो immediate income को समझे लेते हैं अगर कोई male जिसकी 30 years है वो यह plan को opt करता है और वो कहता है कि मैं 1 lakh का premium हर साल दूँगा तो वो कैसे इसको opt करेगा और उसको क्या-क्या benefit होते हैं वो देख लेते हैं अगर उसकी 30 years है तो जो maximum उसको policy time मिलेगा दोस्तों वो होगा 70 years का PPT जो उसने चूज की है दोस्तों वो 8 साल की PPT चूज की हुई है जैसे कि हम देख पा रहे है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो total PPT रही 80 years की maximum जो जो जाएगा दोस्तों वो 70 years तक रहेगा maturity जैसे कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं कि जब आप PPT लेंगे तो आपको cash bonus from very next year शुरू हो जाएगा और आपको कब तक आएगा total जब तक आप 100 साल के नहीं हो जाते हैं तो अगर आप देखे cash bonus जूम करें अगर 8% के हिसाब से आते हैं तो 30,000 per annum आपको मिलेगा और अगर 4% के हिसाब से आएगे तो 14,500 मिलेगा आपको immediate income में दोस्तों अगर देखे maturity और death benefit आपको क्या मिलेगे जानि कि अगर आप 100 साल के हो जाते हैं तो आपको क्या benefit मिलेगा और अगर in between इन 100 सालों के अंदर आपकी death हो जाती है तो आपको क्या मिलेगा सबसे पहले दोस्तों जो आपको मिलेगा वो मिलेगा some short on maturity अगर आप जिन्दा रहते हैं या अगर death हो जाती है तो भी आपको sum short जो भी बना होगा वो आपको मिलेगा दूसरा आपको दोस्तों मिलेगा cash bonus for example अगर आपने किसी साल में कोई cash bonus नहीं लिया है वो acclude हो गया हुए आगे चला गया हो गया है दोस्तों वो ही जो अगर company profit declare करेगी last में और आपको share देगी तो आपको एक terminal bonus भी मिलेगा terminal का मतलब ही होता है कि policy खतम होगी जा तो death पे मिलेगा जा फिर maturity पे मिलेगा तो total यह आपको benefits मिलेगे death income दोस्तों समय लेते हैं एज 30 years annual premium वो एक लाग रुपय ही देगा तो policy term total 70 years की होगी दोस्तों पीपीटी उसने 8 साल की चूज की है जब पीपीटी दोस्तों उसने 8 साल की चूज की है तो 8 साल प्लस 1 year जानि कि 1 साल उसको wait करना पड़ेगा जानि पीपीटी प्लस 1 year जैसे की मैंने इसमें दिखाया गया है ठीक है दोस्तों तो 9th year से दोस्तों उसको क्या होगा उसको cash bonus भी आना शुरू हो जाएगा और guaranteed income भी लग जाएगी for next 25 years तो आप दे सकते हैं जैसे 9 साल से लेकर 34 साल तक उसको guaranteed income भी आ रही है और cash bonus भी आ रहा है guaranteed income किती देर के लिए आई है 25 साल के लिए आई है दोस्तों तो उसके बाद क्या होगा दोस्तों 34 जब 34 years की उसकी पूरी जो policy time हो जाएगी उसके बाद उसको जो होगा guaranteed income आना बंद हो जाएगी मगर जो cash bonus उसको दोस्तों आ रहे है वो till maturity तक आते रहेंगे जानी कि total 100 years तक वो आते रहेंगे जब तो उसकी age 100 years नहीं हो जाती जो policy time है वो तो 70 years की रहेगी तो cash bonus जो रहेगा दोस्तों वो मैं again बोलता हूँ वो assumed है जो assumed लेते हैं हम जानी कि अगर company declare करेगी तो आपको मिलेगी अगर company ने declare नहीं किया तो आपको नहीं मिलेगा death income में दोस्तों अगर हम survival benefit या death benefit की बात करें सबसे पहले benefit जो आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको sum short मिलेगा maturity पे और obviously अगर आपके पहले death हो जाती है तो एक sum short तभी भी मिलता है in case of death second benefit दोस्तों जो आपको मिलेगा वो है cash bonus का अगर कोई cash bonus आपको नहीं मिला है तो वो भी आपको मिल जाएगा अगर company ने declare किया होगा terminal bonus की बात करें तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुकता हूँ terminal bonus बोनस होता है जो last में आपको मिलता है जब policy terminate हो जाती है जा तो death हो जाएगी जब पूरी policy term complete हो जाती है और यह terminal bonus तभी मिलता है जब company इसको declare करती है deferred income के तुरू जो cash bonus है वो throughout policy आपको मिलता रहेगा friends guaranteed income chart अगर आप देखना चाते है तो दोस्तों वो आप देख सकते है इसमें मैं एक example ले लेता हूँ friends अगर तो यह 26 से लेकर 35 साल तक है तो हम देखेंगे अगर तो वो PPT चूज करता है 8 साल की तो आपको जो guaranteed benefit मिलेगा वो मिलेगा 28 परसेंट इसी तरह अगर वो चूज करता है 10 साल की PPT दोस्तों तो उसको जो benefit मिलेगा वो मिलेगा 40 परसेंट और अगर वो चूज करता है 12 years की PPT तो जो उसको benefit मिलेगा वो मिलेगा 50 परसेंट तो दोस्तो इस तरह आप देख रहे हैं कि कैसे अगर आप APT बढ़ाते हैं तो आपको guaranteed benefit भी बढ़ता जाता है चार्ट मैंने दे दिया हुआ दोस्तो आप एक बार इसका screenshot ले सकते हैं और पूरा देख सकते हैं राम से grace period की बात करें दोस्तो तो 15 days का grace period रहता है दोस्तो अगर आप कोई policy आपने monthly mode पे ले रखी हुई है तो अगर आपने annual basis पे ले रखी है या किसी और mode पे ले रखी हुई है तो maximum आपको 30 days का grace period मिली जाता है दोस्तो surrender की बात करें दोस्तो तो एक term बहुत यूज होती है वो है GSP जाने कि guaranteed surrender value ये guaranteed surrender value का आपने जरूर अचीव करना है अगर आपने ये नहीं ली तो आपका नुक्सान हो जाएगा अब इसका मतलब क्या होता है guaranteed surrender value का मतलब होता है दोस्तो कि दो साल तक आपने premium जरूर देने अगर आपने दो premium नहीं दिये तो ये आपकी guaranteed GSP है जो guaranteed surrender value है ये आपकी zero हो जाएगी एक तरह से lapse और paid up की बात करें तो lapse का दोस्तो मतलब होता है कि अगर आपने GSP अचीव नहीं किया जानी कि दो साल अगर आपने premium नहीं दिये तो आपकी policy lapse हो जाएगी और आपको कोई भी benefit नहीं मिलेगा ना आपको surrender का benefit मिलेगा ना आपको death का benefit मिलेगा ना maturity benefit मिलेगा जो आपके जो सारे benefit होंगे और in fact जो आपने एक premium भी दे रखा होगा वो भी आपका zero हो जाएगा इसी तरह अगर आप GSP achieve कर लेते हैं जानी कि आप दो premium at least दे देते हैं तो आपकी जो policy होगी वो paid up में चली जाती है दोस्तो उसको कहते है reduce pay up जहने कि जब वो paid up में चली जाती है तो आपको at least benefit तो मिलते हैं मगर थोड़े reduce pay out मिलते हैं मगर आपको पूरी तरह नुक्साड नहीं होता है revival की बात करें दोस्तों कि अगर आप अपनी policy revive करना चाहते हैं तो company आपको मौका देती है आप अपनी policy को revive कर सकते हैं जो भी आपके जो अपने premium pay नहीं किये जो outstanding है plus कुछ company interest charge करेगी वो आपको उसके बाद आपकी policy को revive कर देगी इसी तरह देखें कि revive में interest कितना लगता है तो दोस्तों वो near about आपको जो interest लगता है वो लगता है आपको 9.5% के इसाब से rider की बात करें दोस्तों तो दो rider add किये गे हैं HDFC life के इस plan में पहला rider दोस्तों आता है वो है accidental disability rider अगर इसकी बात करें तो इसमें जो है summer short का एक परसेंट आपको अगले 10 साल के लिए हर महीने मिलेगा अगर खुदा ना खास्ता accidentally आप disable हो जाते है इससे दूसरा rider जो दोस्तों एड किया गया है वो है critical illness rider इसमें दोस्तों 19 critical illness डाली गई है खुदा ना खास्ता किसी को यह 19 में से कोई भी critical illness हो जाती है और वो तीस दिन तक survive कर लेता है तो एक summer short company उसको pay करेगी tax benefit की दोस्तों बात करें तो obviously ATC का benefit आपको मिली जाएगा जो डेर लाक रुपे तक होता है और cancellation और cancellation और free look की बात करें तो 15 days का time आपके पास होता ही है अगर आपको policy पसंद नहीं आती है तो जब आपको यह bond मिलता है तो आप इस policy को कभी भी cancel करा सकते हैं तो दोस्तों यह था आज का plan HDFC life का संचे पार advantage तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment section में ज़रूर बताईएगा और अगर आपका कोई question है कोई query है जो आप मुझसे पूछना चाते हैं तो किरपय करके comment section में ज़रूर पूछिएगा तो आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को like कर दीजिए और मैं अपने request करूँगा आप मेरे चैनल को भी subscribe कर लिजिए और bell button को भी press कर दीजिए मैं इसी तरह दीरे दीरे आपकी finance की knowledge बढ़ाता रहूंगा और आपके लिए अच्छी वीडियो लाता रहूंगा तब तब के लिए बाई बाई